यूस एटी इंडिया यूस एटी इंडिया वियुद्रिया मत्रियों के साथ हाँ किसानों की एहम बैठक भी होनी है। और सिंदू बॉर्डर पर धारा 144 भी लगा दी गई है यानि वहां से जो भी गाड़ियां गुजर रही है उनकी बाकाइदा चेकिंग की जा रही है आपना जायो क्योंकि कहता नक्सान आवे ना अपना ही होगे है तो तस्वीर आप देख रहे हैं बॉर्डर्स की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं अलग लग बॉर्डर किस तरह से वहां पर चाक चौमंद इंतजामात किये गए हैं और किसानों के दिली कूच को देखते हुए कड़ी सुरक्षा के बंदोबस्त कर दी गए हैं बेरिकेडिंग कर दी गए जगा जगा पर ड्रोन के जरी निगरानी की जा रही है यानि किसी भी तरह से ये आंदोलन जो है बड़ा ना हो उसकी तैयारियां की जा रही है सरकार की तरफ से और अभी इस बीच चंडिगर्ड में किसानों के साथ एक बैठन भी होनी है और दूसी तरफ जो बॉर्डर्स हैं जो पंजाब और हर्यानस से जोडते हैं वहाँ पर इस वक्त कड़ी निगरानी कर दी गई है पुलिस की तैनाती है जो भी वहाँ से वहाँ निकल रहे हैं उनकी चेकिंग की जा रही है और सिंदू बॉर्डर पर सिंगू बॉर्डर जो है उस पर तारह एक सुचमाल इस बी लगा दी गई है बारिकेडो की ये लंबी कतार लगी हुई है दिल्ली और उत्र प्रदेश के बॉर्डर गाज़पूर बॉर्डर पे जस तरीके से किसानों ने दिल्ली कूच का खारिकरम बनाया है उसके मद्दे नजर तमाम बॉर्डरों पर इस तरीके के तैयारिया देखने को मिल रही है गाज़े पूर बॉर्डर की सबसे पहले तस्वीरे दिखा रहे हैं रोड पूरी ब्लॉक कर दी गई है यह देख रहे हैं आप दिल्ली पूलिस की बसे हैं इसे ब्लॉक कर दिया गया है जो बिल्कुल छोटा सा गाप लोगों को बीच में यहाँ पर नजर आ रहा है वही से लोग अपने दो पहियां वाहन जो है वो लेते हुए चल रहे हैं आगे की तरफ बढ़ने एक तस्वीर और दिखाते कि देखें यहाँ पर CCTV लगाए गए है यह जो उपर खंबे आपको नजर आ रहे हैं इनमें CCTV कामराज लगाए गए हैं क्योंकि गाजेपूर पॉइंट की जब हम बात करते हैं तो उस वक्त जब किसान आंदोलन अपने उग्र रूप में था तो गाजेपूर बॉडर भी एक मेंट पॉइंट था ऐसे में जब ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि तमाम किसान जो है वो जगह जगह से दिल्ली कूच के लिए पहुच सकते हैं ऐसे में गाजेपूर बॉडर पर खास तैयारिया देखने को मिल रही है कैमरा पसना निल किसा आप प्रियांका कांटपाल नियूज जेटी निल्या दिली किस तरह के इंतजामात हैं और आज चुकी सोंवार का दिन है दफ्तर जाने वालों की बड़ी भीड होती है उससे कैसे निप्ते की पुलिस देखिए मैं आपको तस्वीरे अपकत सबसे बहले दिखा देती हूँ गाज़ेपूर बॉर्डर जिसे हम यूपी गेट भी कहते हैं वहाँ पर देखिए ये किस तरीके से पुलिस के दो गाडियां उसके पीछे चार लेवल की बैरिकेडिंग और ये पूरा रास्ता ब्लॉकार जोस तरफ में हूँ ये रास्ता सिर्वे दिल्ली से गाजियाबाद जाने वाला है यानि कि दिल्ली से यूपी जाने वाला है सीसी टीवी में आपको दिखाऊं ये क्योंकि फ्लाइ ओवर के ऊपर जो लाइट्स लगी है उनमें ये सीसी टीवी खास पर पर लगाए गए है इसके अलाबा एक और तस्वीर देखने आप बेहद अहम है क्योंकि आप देखेंगे आगे पीछे की तरफ जहां पर आप देखेंगे हर जगे बारिकेट लगाएगे तो यह जो तमाम गाडिया आपको यहां आती भी नजर आ रही है यह वो गाडिया है जो यूपी से दिल्ली एंटर करने की कोशिश कर रही थी लेकिन यहां से अब यूटन करके जा रही है यानि कि रास्ते को यहां ब्लॉक कर दिया है हाला कि फ्लाइ ओवर अभी भी चल र जिसके वज़े से जाहिर तोर पर लोगों की परिशारी बढ़ रही है वो लोग जो सुभे स्कूल में अपने बच्चों को छोड़ने के लिए जा रहे थे वो अपनी परिशानियों को यहां हम तक भी पहुंचा रहे हैं पंकरच बिलकुल प्रशान चुरे मेरे एक और सही होगी भी घाजीपूर बॉर्डर के आसपास ही मौजूद है प्रशान आपके पास क्या तस्वीरे हैं स्कूल जाने के लिए दिक्कत होगी बच्चों को उनके पैरेंट्स को उसके अलाबा जो आफिस गोर्स हैं उनको दिक्कत हो सक प्रशान मेरी आवाज मिल रही है आपको जी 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 प्रशान आप इस वक्त कहा हैं और क्या तस्वीर आप दिखा पाएंगे इस वक्त बिल्कुल देखिए हम गाज़िपूर मंडी के पास में यहां पर मौझूद हैं और यहां अभी प्रिकोटनरी बैरिकेटिंग कर दी गई है इस तरफ से रूट डैवर्ट हुआ है जो कल किसानों का आंदलन यहां पहुंचने की आचंका उसके मद्दे नजर अभी से पुल और से नीचे उतरने वाला रास्ता यह बंद कर दिया गया है और यह प्रिकोटनरी एक्शन लिया गया है जो पुलिस प्रशासन की ओर से कहा जा रहा है लेकिन रूट डैवर्ट किया गया और यहां से इस तरफ दिल्ली में एंटर करवा पा रहा हैं लोग हाला कि जो स्कू उन्हों ने अपने आंदोलन की बाद कई है जो से लेकर आज से ही यह एतियाती कदम उठाए जा रहे हैं और यह आप देखिए किस तरह से कुछ लोग पैदल चलने वाले ही इस बैरिकेटिंग की किनारे से पहुंच रहे हैं बाकी यह पूरे लोग पुलिस प्रशासन की आ अब बिलकुर तो दो दिली वासियों के लिए थोड़ी मुश्किले जरूर हो सकती है आप जरा ध्यान रखें अगर आपको दिली की तरफ जाना है घाजियाबाद से या दिली से घाजियाबाद की तरफ से आना है तो आप जो दूसरे रूटस हैं उनका भी प्रयोग कर सकत हैं क्योंकि यहां दिक्कत होने वाली है सिंगू बॉर्डर पर हमारे सायोगी जाविद मंसूरी हमारे साथ है जाविद आपके पास क्या अपडेट क्या जान पार देखें पंकच सिंगू बॉर्डर पहले भी किसान टुटस्ट का केंदर रहा है और उसी के मद्दे नजर यहां तैयारियां भी बड़े पैमाने पर की गई आपको तस्वीर दिखाते हैं बैरिकेट्स यहां पर लगाए गए हैं इसके अलावा पिछली बार की तरह हमने देखा था कि यहां पर सड़क पर कंटेनर रखे गए हैं अभी सड़क खुली हुई जरूर है लेकिन यह जो बड़ा प्रोटेस का एलान जो है वो किसानों ने किया देगी और उसकी तैयारिया और विज्वल समाप को दिखाते हैं यह बंडल आप देखिए यह कटीने तारों के बंडल है जो की बॉडर पर अभी पैक होके रखे हैं लेकिन इनकी जरूर्ट पड़ेगी तो इनको जादा उसी तरीकी की तैयारी में आपको देखिए यहां पर दिखाना चाहूँगा इस पूरी सड़क पर बॉर्डर के आसपास यहां पर पुलिस की तैनाती आपको नजर आएगी उनके कैम्स यहां पर नजर आएगी और आगे वाकाइदा क्रेन भी रखी हुई है तो यह जाए ओने की तैयारिया यहां पर की जा रहे है दिल्ली पुलिस की मचान देखिए हे आपको यहां पर नजर आएगी तो पूरी तैयारी के है की है, कल को देखते हुए आज एक तरह से रिहरसल भी पुलिस की है, बड़ी दिक्कत लोगों को ना हो उसके भी इंतलामाति की हुए हर्याना पुलिस ने 15 डिस्टिट्स में 13144 लगा दी गई है जबकि दिल्ली के बॉर्डर को भी सील कर दिया गया है और सिंगू बॉर्डर और टीक्री बॉर्डर पर 13144 लगा दी गई है तो किसी भी तरह का कोई अंटू वर्ड इंसिडेंट ना हो इसको देखते वे दिल्ली पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद है चंडिगर्ड सिंगू बॉर्डर उसके लावा 15 डिस्टिक्स ऐसे हैं जहां पर 11144 लगाई गई है पूरे इंकजामात पुलिस की तरफ से कर दी गए है धिल्ली कूच पर अड़े पंजाब और हर्याना की किसानों की मांग है क इस सभी फसलों की खरीद पर MSP गारंटी अधिनियम बनाया जाए ये कहना है उसके रावा 77 किसानों को पेंशन की सुवधा मिले ये भी इसमें का गया प्रधानमंतरी फसल बीमा योजना में सुधार की मांग की जा रही है उसके लावा 2020 में प्रदर्शन के दौरान किसानो पर दर्श केस रद कर दिये जाएं ये भी किसानों की मांग है स्वामी नातन आयो की सिफारिशों को लागू किया जाए साथिसाथ कृशी क्षेतर को प्रदूर्शन कानून से बाहर रखा जाना चाहिए ये किसानों की मांगे हैं जिसको लेकर वो अब सड़कों पर प्रद प्रियंका जरा आपसे हम समझने की कोशिश करेंगे कि हला कि अब कल ये अंदोलन किसानों ने बुलाया है किस तरह की तैयारी किसानों की तरफ से की गई है कितने ट्रैक्टर्स वो लाएंगे तमाम किसान नेताओं के सबबर्क में आप होंगी क्या कहना है उनका अपनी मांगो को लेकर आ रहे हैं वो दिल्ली किसानों की अगर बात करूं तो बताया जा रहा था कि हजार से जादा ट्रैक्टर जो है वो तो शंबू बॉर्डर की तरफ ही चल रहे हैं और ऐसे में हमने देखा है कि एक जगे से ये कॉल होती है और तमाम किसान यूनियन जो है वो साथ में लग जाती है यही कारण है कि केवल दिल्ली हर्याना या दिल्ली पंजाब बॉर्डर को ही सील नहीं किया गया जो रास्ते जाते हैं तमाम बॉर्डर पर इस तरकी की चौकसी और एक तस्वीर में गाजी पुर बॉर्डर से आप आपको दिखाए उसके बाद आप देखेंगे कि दो सिमेंट के बारिकेट्स के लेयर भी की हुई है ऐसा है कि यह तीसरा अगर मैं कहूं कि जिन जबसे मैं देखना शुरू कर रही हूं तो यह तीसरी बार है कि इस तरह के का कॉल है और गाज़ेपूर पॉइंट की अगर के रहे तो केवल यूपी से आने वाले किसान यह नहीं है अगर वेस्टर्ण पेरिफेरल का इस्तमाल किया जाता है तो हर्याना के भी किसान जो है वो इसी रूट से यूपी में एंटर करेंगे और यही एक कारण है पंकच की आप गुडगाओं बॉर्डर की बात कीजे अर मजदूरों के लिए और उनके लिए कर्जे में पूरी तरीके से माफी चाहते हैं चीक कई ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको लेकर वो कूछ चली आप नजब बनाये रखें प्रियंगा कानपाल फिलाल आपका बहुत झाल झाल शकी कानपाल आपका लिएज़ और आपका बहुत झाल झाल